एक बार तीन दोस्त भंडारे में जाते हैं और जाके वहापे वो खाना शुरू करते हैं तभी पहला दोस्त बोलता है काश हम भी इस तरह के भंडारा आयोजित कर पाते और लोगों को मुफ्त में खिला पाते तबी वहापे दूसरा दोस्त बोलता है, हाँ मैं खुद यही चाहता हूँ, लेकिन मेरी बिल इतने आती है, मुझे इतना पैसा देना पड़ता है लोगों को, कि उसके बाद मेरे पास कुछ भी पैसा नहीं बचता है, तो मैं लोगों के लिए भंडारा कैसे आयोजीत कर सकता तबी वहापे तीसरा दोस्त बोलता है, तुमने बिल्कुल सही कहा, हमारे खर्चे इतने ज़्यादा है, भंडारा आयोजीत करना हमारे लिए संभव ही नहीं है, तबी बाजू में एक महात्मा इन तीनों की बाते सुनते रहते हैं, और सुनने के बाद वो ये तीनों को इशारा करते हैं, इशारा जैसी करते हैं, तीनों महात्मा के तरफ देखते हैं और तब महात्मा बोलता है, कि तुमको अगर भंडार आयोजीत करना है, तो उसके लिए पैसों की बिल्कुल ज пытन हैं, जैस यह बोलते हैं, तो तीनों लोग एकदम ध्यान से सुनने लगते आ अपने च्छत के उपर रख सकते हो अगर तुम्हारे पास चावल भी नहीं है तो थोड़ा सा पानी रख दो जब पक्षिया उनको खाएगी तो वो भी उनके लिए भंडारा हो जाएगा या फिर तुम गाय को रोटी खिला सकते हो कुट्तों को खिला सकते हो या फिर जानगा सकते हो तो तुम जानवर को खिलाओ वो भी भगवान की ही अवतार है उनको भी खिलाओगे तो वो भी प्रकार का भंडारा ही होता है तो तुम्हारी अगर सोच अच्छी है तो तुमको पैसो की जरूरत नहीं है तो उनको अगर सच्छे मन से भंडारा करवाना है तो तुम के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना नीचे लाल वाला वटाने और उसको दबा देना उससे हमारा प्रोसाहन बढ़ता है और हम इस तरह की वीडियो आप लोगों के लिए ला सकते हैं और साथ ही साथ इस तरह की कहानी अपने दोस्तों के साथ वस्ट सैप में शेयर कीजी मिल झाल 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